नमस्कार, आप देख रहे हैं target with Alok online institute. मैं हूं विवेक मिश्र। 8 PM News Bulletin में उन तमाम खबरों की चर्चा करेंगे जो आपके परीक्षाओं के लिहाज से महत्वपूर्ण हैं, लेकिन उसके पहले आज की हेडलाइंस पर एक नजर। स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 का परिणाम हुआ जारी, लगातार चौथी बार इंदौर रहा शीर्ष पर, वाराणसी को मिला सर्वश्रेष्ठ गंगा टाउन का खिताब, तो छावनी बोर्ड में जालंधर रहा सबसे क्लीन। सार्वजनिक निजी भागीदारी मॉडल पर हवाई अड्डों को लीज पर देने के प्रस्ताव पर कैबिनेट की मुहर, अब हवाई यात्रियों को अडानी इंटरप्राइजेस लिमिटेड मुहैया कराएगा विश्व स्तरीय सुविधाएं। तो चलिए अब बड़ी खबरों के साथ आज के बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। 20 अगस्त को स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 का परिणाम घोषित किया गया। मध्य प्रदेश का इंदौर लगातार चौथी बार देश का सबसे स्वच्छ शहर बना रहा। इसके बाद गुजरात के सूरत और महाराष्ट्र के नवी मुंबई का स्थान रहा, जबकि उत्तर प्रदेश के वाराणसी को सर्वश्रेष्ठ गंगा टाउन का खिताब मिला। नई दिल्ली को देश की सबसे स्वच्छ राजधानी शहर के लिए पुरस्कृत किया गया। जालंधर छावनी बोर्ड को देश के सबसे स्वच्छ छावनी बोर्ड का पुरस्कार दिया गया। 40 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में सबसे स्वच्छ शहर गुजरात का अहमदाबाद शीर्ष पर रहा। यह सर्वेक्षण आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा आयोजित किया जाता है। आपको बता दें कि पहली बार स्वच्छ सर्वेक्षण 2016 में किया गया, जिसमें तिहत्तर प्रमुख शहरों का मूल्यांकन किया गया था। इस साल पहली बार भारत सरकार ने सर्वेक्षण के साथ स्वच्छ सर्वेक्षण लीग को एकीकृत किया था। इस लीग ने पूरे साल स्वच्छता मूल्यांकन किया। हाल ही में प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में हुई केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में 50 वर्षों के लिए सार्वजनिक निजी भागीदारी मॉडल के तहत देश के तीन हवाई अड्डे जयपुर, गुवाहाटी और तिरुवनंतपुरम को लीज पर देने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। इस संदर्भ में जारी विज्ञप्ति में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने अडानी इंटरप्राइजेज लिमिटेड को संचालन, प्रबंधन और विकास के लिए भारतीय विमानपत्तनम प्राधिकरण के जरिए संचालित की जाने वाली तीन हवाई अड्डों को लीज पर देने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। लीज की अवधि 50 वर्ष सुनिश्चित की गई है। इसके बाद में सभी दायित्व पुनः एएआई के पास वापस आ जाएगा। गौरतलब है कि साल 2018 में ही सार्वजनिक निजी भागीदारी मॉडल के तहत देश के अहमदाबाद, जयपुर, लखनऊ, गुवाहाटी, तिरुवनंतपुरम और मंगलुरु हवाई अड्डों को लीज पर दिए जाने के लिए प्रस्ताव आमंत्रित किए गए थे।
इसमें अडानी इंटरप्राइजेज लिमिटेड सबसे बड़े बोलीदाता के रूप में सामने आया। इसके बाद जुलाई 2019 में कैबिनेट ने अडानी इंटरप्राइजेज को छह में से तीन अहमदाबाद, मंगलुरु और लखनऊ हवाई अड्डों को लीज पर देने के प्रस्ताव को मंजूरी दी थी, जबकि उस समय शेष तीन को कानूनी अड़चनों की वजह से अडानी इंटरप्राइजेस को नहीं दिया जा सका था। इसके माध्यम से जहां भारत में विश्व स्तरीय हवाई अड्डे विकसित हो पाएंगे, वहीं इन हवाई अड्डों पर विमान यात्रियों के लिए गुणवत्ता युक्त विश्व स्तरीय सुविधाएं प्रदान की जा सकेंगी। आपको बता दें कि इसके लिए भारतीय विमानपत्तनम प्राधिकरण को जयपुर, गुवाहाटी और तिरुवनंतपुरम में हवाई अड्डों को लीज पर देने से तकरीबन 1070 करोड़ रुपए प्राप्त होंगे। एएआई के अनुसार प्राप्त इस राशि को छोटे शहरों में हवाई अड्डों को विकसित करने के लिए उपयोग किया जाएगा। गौरतलब है कि एएआई का गठन संसद के एक अधिनियम द्वारा 1 अप्रैल उन्नीस सौ पंचानवे को किया गया था। वर्तमान में एएआई एक सौ सैंतीस विमानपत्तनों का प्रबंधन करता है, जिसमें 23 अंतर्राष्ट्रीय, 10 सीमा शुल्क, इक्यासी घरेलू विमानपत्तनम और रक्षा क्षेत्र के 23 घरेलू सिविल इनक्लेव शामिल हैं। और अब अंत में कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों पर एक नजर। हाल ही में TERI यानी the energy and resources institute और एनडीएमए यानी नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने संयुक्त रूप से मिलकर फ्लड अर्ली वार्निंग सिस्टम या फ्यूज लॉन्च किया है। इसको विकसित करने में भारत मौसम विज्ञान और असम राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का भी योगदान रहा। मौसम पूर्वानुमान आधारित इस चेतावनी प्रणाली के जरिए बहत्तर घंटों के भीतर बाढ़ की चेतावनी मिल जाएगी। इस प्रणाली में भारतीय मौसम विभाग के मौसमी शोध पूर्वानुमान मॉडल के वर्षण संबंधी नतीजों को इस्तेमाल किया गया है। इसके जरिए तीन किलोमीटर तक के स्थानीय रेजोल्यूशन के आधार पर मिले नतीजों का इस्तेमाल करके फ्यूज ने एक ऐसा हाइड्रोडायनेमिक मॉडल विकसित किया है जो हर घंटे के आंकड़ों के साथ-साथ बाढ़ का पूर्वानुमान लगा सकेगा और शुरुआती स्तर की चेतावनी भेज सकेगा। इसे भारत के किसी भी क्षेत्र में बाढ़ की चेतावनी के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। हाल ही में उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने डॉक्टर कल्याण कुमार डे द्वारा लिखित पुस्तक Netaji India's Independence and British Archives का लोकार्पण किया। इस पुस्तक में देश की स्वाधीनता आंदोलन के दौरान नेताजी की महत्वपूर्ण भूमिका से संबंधित प्रमाणिक दस्तावेजों का संकलन है। आपको बता दें कि डॉक्टर कल्याण कुमार डे वर्तमान सुभाष चंद्र बोस आईएनए ट्रस्ट के सहायक सदस्य हैं।
केंद्रीय जनजातीय मंत्री ने 19 अगस्त को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए देश के 31 शहरों में Tribes India on wheel mobile van को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। ट्राइफेड अपनी इस नई पहल से सुनिश्चित करती है कि किसी भी व्यक्ति को जैविक, प्राकृतिक रूप से प्रतिरक्षा बढ़ाने वाले जरूरी उत्पादों को खरीदने के साथ एक सतत और गुणवत्तापूर्ण जीवन शैली अपनाने के लिए घर से बाहर न निकलना पड़े। जनजातीय उत्पादों की बिक्री सुनिश्चित करने और बिक्री से प्राप्त आय प्रभावित आदिवासी परिवारों तक पहुंचाने के लिए ट्राइफेड ने उत्पादों पर अधिक छूट देते हुए बिक्री के लिए Tribes India website, Amazon, Flipkart जैसे अन्य खुदरा प्लेटफॉर्मों का उपयोग करने की भी योजना बनाई है। इसके अलावा ट्राइफेड ने गो वोकल फॉर लोकल को go vocal for local go tribal के रूप में अपनाने और अपने अनेक अग्रणी पहलों को लागू करके संकटग्रस्त और प्रभावित जनजातीय लोगों की स्थिति सुधारने का प्रयास कर रहा है। हाल ही में केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री ने इंडिया रेड क्रॉस सोसाइटी के राष्ट्रीय मुख्यालय के ब्लड बैंक में थैलीसीमिया स्क्रीनिंग एवं परामर्श केंद्र का उद्घाटन किया। एक रिपोर्ट के अनुसार विश्व के तकरीबन 270 मिलियन लोग थैलेसीमिया से पीड़ित हैं। थैलेसीमिया मेजर बच्चों की सर्वाधिक संख्या भारत में है। आपको बता दें कि थैलेसीमिया मेजर बीटा थैलेसीमिया का सबसे गंभीर रूप है। बीटा ग्लोबिन जीन के विलुप्त होने से यह विकसित होता है। आमतौर पर बच्चों में यह लक्षण साल भर के बाद दिखाई देने लगता है। ऐसे बच्चों का इलाज केवल बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन के जरिए ही किया जा सकता है, लेकिन यह काफी कठिन और महंगा होता है। इसके उपचार में बार-बार ब्लड ट्रांसफ्यूजन करना होता है। इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी की इस पहल से ऐसे लोगों को पर्याप्त चिकित्सा प्रदान की जाएगी जिससे वे बेहतर जीवन व्यतीत कर सकें। Online privacy solution provider Surfshark ने digital quality of life index 2020 जारी किया। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत इंटरनेट गुणवत्ता के मामले में विश्व के सबसे निचले पायदान वाले देशों में से एक है। यह शोध विश्व के 85 देशों की डिजिटल सेवाओं की गुणवत्ता पर किया गया वैश्विक शोध है। इस रिपोर्ट के अनुसार डेनमार्क पहले स्थान पर है, जबकि स्वीडन और कनाडा क्रमशः दूसरे और तीसरे स्थान पर काबिज हैं। इजराइल में सबसे सस्ते दामों में इंटरनेट उपलब्ध है। यूके, फ्रांस और लिथुआनिया साइबर सुरक्षा और व्यक्तिगत डेटा सुरक्षा प्रदर्शन में शीर्ष स्थान पर रहे। सर्वश्रेष्ठ इंटरनेट गुणवत्ता में सिंगापुर, स्वीडन और नीदरलैंड ने सर्वोच्च स्थान प्राप्त किया। भारत की बात की जाए तो समग्र रैंकिंग में पचासी देशों की सूची में भारत का सत्तावनवां स्थान है। इंटरनेट की गुणवत्ता में भारत अठहत्तरवें स्थान पर, जबकि इलेक्ट्रॉनिक सुरक्षा के दृष्टिकोण से इसका सत्तावनवां स्थान है।
आत्मनिर्भर भारत को बढ़ावा देने के क्रम में केंद्र सरकार ने हाल ही में स्वदेशी माइक्रो प्रोसेसर चैलेंज की शुरुआत की है। यह आत्मनिर्भर भारत की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम के रूप में देखा जा रहा है। इस स्वदेशी माइक्रो प्रोसेसर का निर्माण भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास और सीडेक ने किया है। इस चैलेंज में स्मार्ट डिवाइस के लिए हार्डवेयर का निर्माण करना होगा। इस चैलेंज के जरिए देश में स्टार्टअप, नवाचार और अनुसंधान के मजबूत पारिस्थितिकी तंत्र को और गति प्रदान करना है। इस चैलेंज में छात्रों को आमंत्रित किया गया है कि वे इस माइक्रो प्रोसेसर का उपयोग करते हुए विभिन्न प्रौद्योगिकी उत्पादों को विकसित करें। माईजीओवी द्वारा लॉन्च इस चैलेंज के तहत डिफेंस और स्पेस सेक्टर के लिए भी हार्डवेयर का निर्माण किया जा सकेगा। इसे सीडेक, आईआईटी मद्रास, आईआईटी बॉम्बे और इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के संचालन में संचालित किया जाएगा। इस प्रतिस्पर्धा में 25 विजेता टीम को कुल एक करोड़ रुपए का इनाम मिलेगा। 10 महीने तक चलने वाले इस चैलेंज के लिए 18 अगस्त से 15 सितंबर तक रजिस्ट्रेशन कराया जा सकता है। फिलहाल 8 पीएम के इस न्यूज बुलेटिन में बस इतना ही। हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा हमको जरूर बताइए। वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपनी तैयारी को एक नई दिशा देने के लिए जुड़े रहिए target with Alok online institute से। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।